सूबे में मौसम को लेकर अलट जारी कर दिया गया है परवती इलाकों में बारिश हो सकती है बारिश और बरवारी से चमोली में बदल सकता है मौसम का मिजाज तो परवती इलाकों में बारिश और बरवारी हो सकती है जिसकी वरह से मौसम का मिजाज जो है वो पूरी तरह से बदल सकता है, पत्चिस से 28 परवरी तक बारिश और बरबारी की संभवना जताई गई है। परवर्डी तक बारिश और बरबारी का अंदिश्य जताया गया है तो आपको बताते हैं दहरादून से खबर हम आपको अतारे हैं सूबे में मौसम को लेकर अलट जारी किया गया है इस मावले में ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संबाद आता नवीन पंडे हम से जुल गए है नवीन आप से जानना चाहेंगे एक तरफ पहले से ही कोहरे का कहर और ठंड की ठिट्रन थी लेहाजा आप एक बार फिर से अलट जारी किया गया है जिसकी तहर बारिश और बरब इसकी संबावना जताई गया है मौसम विवाग ने जो फॉरकाट किया उसे एक चिंता की बात यह आ गई है कि जो चमोली जहां पर आपदा हुई है वहां पे भी मौसम जो है खराब होगा और वहां भी बारी सो बरबारी हो सकती है इसे लेकर एंटी पीसी ने अभी एक अल इसका जल असर भढ़ अपर सकता है इसे लेकर अलड़ किया और इसको इसको एलड़ के बाद से एंटी पीसी ने अलड़ जो बचाय कर रहे है उसके लिए उसके लिए तियात के तोर पे जो टनल है यहां पर अभी विदिकत हो रही है पानी प्लड़ हो के वाहर के तरफ आ तो उसको भरने का काम जो मलवा है उससे किया जा रहा है ताकि जो अगर रिसी गंगा और जौली गंगा नीचे के तरफ पानी का जलसर बढ़ता है तो वो पानी जो है टनल में ना जाए अगर एक बाद फिर पानी टनल के अंदर जाएगा तो इसकी बहुत खराब हो सकती है औ कि तरीके से बादनी का घोचिस की जा रही है कि अगर नदी का लेवल बढ़ता है तो उसको वहीं पे रोका जा है ताकि किसी तरीके के निपकत करना करना पर ना पर सकता है चामॉली को लिखा खास तवर पर बारिष और बारवारी का संभावना बनी हुई है जिए राउल और लेडी पहले से ही हमेशा से ही सर्द मौसम रहता है वहाँ पे टेंपरेचर 2-4 डिग्री सक नीचे चला जाता है बरबारी होती है तो यह मौसम पहले से ही यानि चौमुली का जो अगर फोरकास्ट वेजर का हम हर बारो महीने की बात करें तो बहर ठंड हो बिल्कू सही का आपने की बहर ठंड है यहां पे और अगर यह बारी होती है तो बचावकार निश्ची तोर पर जारी है एंडियारेफ स्टियारेफ जैसा आप जानते हैं सभी तरीके की लगी हो यह सेना ने आज एक ब्रिज बनाने की भी रहनी गाओं को ले जाने के लिए जो लोग है उन सब्सक्राइब को निकालने का काम हो रहा है उसमें इस दोर पर जिक्कत आएगी कारण यह है कि देखिए कोई पंडाल रहत कारे की जहां तेक बार ने लगाई गया है लेकिन जो आपरेशन है उसके कही ना कहीं असर तो पड़ेगा है जी बिलकुल आपने सही फरमाया इसक अपने सब्सक्राइब करता है तो क्या इसके लिए देखते हुए भी क्या कोई कारण भी जारी किया गया और इस थानी लोगों के लिए अलग से एडवाईजरी दिजारी की गई है जो बिलकुल राउल आपने बिलकुल सही फरमाया कि एलो एलट जारी किया है मौसम विवाग ने और इटमेट जैसा मैंने बताया कि एंची पीती ने भी एलट जारी करके और पुरा आथपास के गाउं को सब को इलट कर दिया है इसी के तहत आई टी बीपी और जो SDRF के ज जानकारी के पश्चमी विजो जो है उसकी वज़से यह मौसम विभाग अचानक से बदल सकता आप लगाता हमारे साथ बने रहेंगे आपसे आगे भी जानकारी लेते रहेंगे